अरे चुप रहिए, चुप रहिए आप।
हम भी तो सवाल ही कर रहे हैं।
अरे पहले जवाब तो दे लो यार, एक हुआ नहीं दोबारा मतलब टपक रहे हो। आपको अगर ज्ञान होता तो हमसे पूछते नहीं, अज्ञानी है आप। आप लगता है कि सारे लोग जो जो लोग बीच में टपक रहे हैं वो बीजेपी का एजेंट बनकर आए हैं क्या?
लालू यादव को मना क्यों नहीं करते हैं? ठीक है, छोड़ो।
में ले जाने का प्रयास करेंगे और हम देश में के जनता को प्रकाश की तरफ ले जाना चाहते हैं, तो हम देश के जनता को शिक्षा की तरफ ले जाना चाहेंगे, प्रकाश की तरफ ले जाना चाहेंगे। और हम पूरे भारतवर्ष के लोगों से मैं आह्वान करता हूं,
आप कभी मंदिर जाते हैं कि नहीं?
पहले मेरा बात खत्म नहीं हुआ, मैं मैं जाता,
आप आप पूजा करते हैं कि नहीं घर में? ये हम लोग जाना चाहें।
मैं करता हूं पूजा, मंदिर भी जाता हूं।
और मंदिर भी जाते हैं, लेकिन दूसरों को आप मना करते हैं।
अरे भाई, मैं शिक्षा के मंदिर में जाता हूं जिससे देश का विकास होता है, और मैं शिक्षा की देवी का पूजा करता हूं।
पढ़ने वाले, पूजा करने वाले मन, पूजा करने वाले मंदिर कभी नहीं जाते हैं।
मैं देवता का, मैं अंधविश्वास को नहीं मानता हूँ, मैं पाखंडवाद अंधविश्वास को नहीं मानता हूँ। मैं
आज तक कभी नहीं गए हैं किसी किसी मंदिर में।
मैं साक्षात देवी देवता को मतलब मानता हूँ।
आज तक आप किसी मंदिर में कभी नहीं गए हैं।
मैं तो बोलता रहा हूँ, मैं साक्षात देवी देवता को मानता हूँ, और जो इन लोगों ने सवाल पूछा है उसका मैं जवाब दे रहा हूँ।
घर में भी आप पूजा नहीं करते हैं, घर में भी पूजा नहीं करते हैं।
मैं तो बोला मैं पूजा करता हूँ, पूजा का म... आपको अगर आपको अगर ज्ञान होता तो हमसे पूछते नहीं, अज्ञानी है आप।
आप पूजा करते हैं लेकिन दूसरे को मना करते हैं।
आप आप अज्ञानी हैं। पूजा का अर्थ होता है पूरा जानो और तब मानो, समझ गए? मैं पूरा जान करके,
सबसे बड़े जानकार आप शंकराचार्य से भी ज्यादा बड़े जानकार हैं।
बुला लीजिए शंकराचार्य को, उनको मतलब बोलिए चर्चा में आ जाए,
सौ करोड़ हिंदू जो फर्जी है, सौ करोड़।
शास्त्रार्थ करेंगे उन लोगों से आप शंकराचार्य से।
चर्चा में हाँ कर लेंगे। हाँ,
जितने जितने देश में विद्वान लोग हैं सब लोग सबसे आप शास्त्रार्थ करेंगे।
बारी बारी देखिए, मैं जो बोल रहा हूँ, मैं जो अंधविश्वास फैलाने वाले जो
हाँ, सामने देख के।
मैंने देश के चारों चारों शंकराचार्य से
लोग हैं, अरे चुप रहिए, चुप रहिए आप।
अरे वैसे क्यों बोल रहे हैं?
शंकराचार्य से आप आप शास्त्रार्थ करने को तैयार हैं?
जो अंध जो अंधविश्वास फैलाने वाले जो लोग हैं,
आप शंकराचार्य से तैयार हैं करने के लिए?
जो अंधविश्वास,
अरे रुक जाओ भाई, ये
अरे बोलने तो
जब बात जब बात खत्म,
पत्रकार है, पूछ रहे हैं ना।
अरे सवाल ही कर रहे हैं यार, गजब बात किया, उनका सवाल थोड़े कर रहे हैं, सवाल ही कर रहे हैं यार।
जब जो इन लोगों ने सवाल किया है,
उनका भी कंप्लीट तो होने दीजिए। हम भी तो सवाल ही कर रहे हैं।
अरे पहले जवाब तो दे लो यार, एक हुआ नहीं दोबारा मतलब टपक रहा हो।
अरे पहले इन्हीं की जवाब हो रही है सर, आराम से आराम से बात कीजिए।
विधायक जी संयम होकर के बोलिए, गुस्सा इतना का
देखिए,
आप इतने इतने आक्रोश में क्यों आ गए हैं?
है, आक्रोश में मत आइए।
मैं आप लोगों का काम ही यही है। आपने कभी मोदी जी से मतलब कि सवाल किया कि आपने दो करोड़ बेरोजगारों को प्रति वर्ष नौकरी देने का वादा किया था, मोदी जी आपने क्यों नहीं?
मैं मैं मंदिर की बात कर रहा था ना कि आप पूजा करते हैं कि नहीं, ये जाना चाह रहा।
अरे आपने किया उसे?
हम तो आपसे पूछ रहे हैं ना।
पूजा करने से, मंदिर जाने से, नहीं जाने से देश के विकास पर कोई फर्क पड़ता है क्या? अरे जिस चीज से देश के विकास पर फर्क करता है उस पर बात करो ना आप लोग, उस पर तो बात आप लोग करोगे नहीं।
सर धमकी दिया जा रहा है
सर मंदिर बढ़ने से टूरिज्म को भी तो बढ़ावा
मैं
तो टूरिज्म बढ़ेगा ना सर,
मिलेगा ना, टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा राम मंदिर बनने
मैं मैं
एयरपोर्ट है
से।
क्या मिलेगा
वर्ल्ड क्लास के बन गया
तो तो क्या तो क्या देश के सभी मंदिरों को हटा देना चाहिए?
पहले आप मेरा बात खत्म, पहले मैं तो आप पहले मेरा बात खत्म हो जाने दीजिए, फिर आप सवाल हमसे कीजिएगा, समझ गए?
सर। तो खत्म कीजिए। यस सर, यस सर, हाँ बोलिए।
इन्होंने बोला कि प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम चल रहा है, उस पर आपको क्या कहना है?
लेते जाओ, लेते जाओ।
मेरा कहना है कि जिनको अंधविश्वास की तरफ बढ़ना है वो बढ़े, हमें प्रकाश की तरफ जाना है। और हम पूरे भारतवर्ष के देशवासियों से, पूरे भारतवर्ष पूरे
आपके नेता भी तिरुपति गए थे, आपके नेता जाते हैं हरियाणा मंदिर, क्यों जाते हैं ये बताइए ना। आप मना करते हैं, आप अपने नेता को मना क्यों नहीं करते हैं?
एक
आप लोग बोलने देंगे तब न बोलेंगे।
आप अपने नेता लालू यादव को मना क्यों नहीं करते हैं?
अब लगता है कि सारे लोग जो जो लोग बीच में टपक रहे हैं वो बीजेपी का एजेंट बनकर आए हैं क्या आप?
ठीक है, लेकिन आप अपने नेता को मना क्यों नहीं करते हैं?
अरे यार, आप आप बीजेपी से पूछो ना, आप बीजेपी से पूछो ना ऐसा बात जाकर के, समझे?
अभी लालू जी गए थे तिरुपति, आपने आपने कभी उनको मना किया?
सर सवाल ये है कि आप कह रहे हैं आपके नेता भी तो मंदिर जाते हैं, ये पूछना है उनका।
पहले पहले आप पहले आप, अरे यार एक सवाल,
लालू जी के आवास में शिव मंदिर है, पता है आपको?
जी हाँ, आप आप, आप कंप्लीट कीजिए, सर आप कंप्लीट कीजिए, आप कंप्लीट कीजिए।
दस दस करोड़ में शिव मंदिर है, क्यों है?
मंदिर से एक बात बताओ, मंदिर से कितने आई ए एस निकलेंगे, कितने I P S निकलेंगे, कितने डॉक्टर बनेंगे, कितने इंजीनियर बनेंगे, कितने प्रोफेसर बनेंगे,
अभी तो बोले मंदिर में, तो फिर तो फिर दस करोड़ में मंदिर क्यों है, वही बताइए ना।
लेकिन मंदिर से हॉस्पिटल
आप आपके
तो बताओ ना आप लोग।
तो चल रही है सर,
नेता के आवास में मंदिर क्यों
सर तो
मंदिर से
है, क्यों नहीं उसको
मंदिर
हॉस्पिटल तो चल रही है ना सर।
हटवा रहे हैं?
सर नहीं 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 एक सेकंड, मंदिर तो सर अपनी आस्था का प्रतीक है ना सर, हमारे और हमारे देवता के
सर फतेह बहादुर जी
अरे तो भाई
बीच में।
राबड़ी आवास में मंदिर को आप क्यों नहीं हटवा रहे हैं?
जिनको जिस चीज, देखिए मैं वही तो
पहले
हॉस्पिटल तो चल रही है ना सर।
बोल रहा हूँ, जिसको जिन चीज में आस्था है
उसको भी हटवाइए।
जी।
वो उस चीज में आस्था रखे। हमारा आस्था जो है वो शिक्षा के मंदिरों में है, हम शिक्षा के मंदिर में आस्था रखते हैं। और मैं पूरे देशवासियों से मैं आग्रह करता हूं, मैं अपील करता हूं कि बाईस जनवरी को पूरे देशवासी और प्लस जो हमारा बिहार सरकार लाखों पुजारियों को जो नियुक्ति पत्र देने का काम किया है, जो शिक्षा के मंदिर का पुजारी है, उस सभी पुजारियों से मैं आग्रह करता हूं कि बाईस जनवरी को सभी शिक्षा के मंदिरों में मोमबत्ती जलाकर प्रकाशित करने का काम करेंगे। हमारा हम चाहते हैं कि पूरे देशवासी शिक्षा के मंदिर को प्रकाशित करें और और शिक्षा के बिना विकास संभव नहीं है। जो बात सावित्री बाई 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 फूले ने कहा है, वही बात ज्योतिबा राव फूले ने कहा है, वही बात बाबा भीमराव अंबेडकर ने भी कहा है कि जिस दिन मंदिर का भीड़ विद्यालय की तरफ मुड़ेगा उस दिन भारत को महान बनने से कोई रोक नहीं सकता है। मैं पूरे भारतवासी से आह्वान करता हूं कि बाईस जनवरी को एक कदम भारत को महान बनाने की तरफ पूरे देश के विद्यालयों में मोमबत्ती जलाकर उजाला कर दो देशवासी। और मैं कहता हूं जिस दिन पूरे देश के विद्यालयों में उजाला हो गया, भारत को महान बनने से कोई रोक नहीं सकता।